हेलो, अभी देखिए इस वाले सेशन में, इस लेक्चर में हम लोग cell cycle and cell division के Numericals पढ़ेंगे। जितने भी Numericals हैं आज आप लोग अगर यहाँ सीख जाओगे तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं आएगा। आगे जितने भी Numericals आपको एग्जाम में आएंगे या कहीं पे भी आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं तो वहाँ पे भी ये सारे Numericals आ जाएंगे। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन ये है, ध्यान से समझना है आपको। इन अ डिप्लॉयड सेल, पहला क्वेश्चन ये है, कैसे लगाते हैं। Question number first, question number first ये दिया हुआ है कि number of bivalent in prophase are 10। चलिए देखिए, नंबर ऑफ, आप भी करेंगे साथ में, ठीक है, आप भी इसको साथ साथ में लगाएंगे, देखेंगे कितना। Number of bivalent in prophase is 10, prophase में बाईवेलेंट 10 है, बाईवेलेंट मतलब टेट्राड, ठीक है। फिर क्वेश्चन दिया हुआ है how many chromosomes in anaphase second, anaphase second on each pole, ठीक है। तो इसमें निकालना क्या है आपको, पहला ये है कि how many chromosome, how many chromosome in anaphase second, anaphase second in, uh, at each pole, at each pole, ठीक है। आप भी करेंगे क्वेश्चन, पहला ये निकालना है, दूसरा ये निकालना है हाउ मेनी क्रोमोसोम, अब दूसरा ये है ratio of, ratio of chromosome, ratio of chromosome and chromatids, यहाँ पे ऐसे लिखिए ratio of chromosome in anaphase first and anaphase second at each pole, at each pole. तो ratio of chromosome and chromatids लिख लीजिए, क्रोमोसोम और क्रोमेटिड के रेशियो निकालना है आपको, ठीक है। पहले आप एनाफेज फर्स्ट है और सेकंड में क्रोमोसोम का रेशियो क्या होगा और एनाफेज फर्स्ट और सेकंड में क्रोमेटिड का रेशियो क्या होगा। अब आप इसको कैसे लगा सकते हैं, नंबर ऑफ बाईवेलेंट 10 दिया हुआ है, तो चलिए बाई प्रोफेज में बाईवेलेंट 10 दिया है, मतलब ऐसा स्ट्रक्चर 5 बनेगा, ऐसा स्ट्रक्चर 5 बनेगा ना, ये एक बाईवेलेंट हो गया, this is the one bivalent. अब बताइए आपसे ये पूछ रहा है कि अगर नंबर ऑफ बाईवेलेंट 10 है, ठीक है, मतलब क्रोमोसोम 20 है, क्रोमोसोम कितना है 20 है, प्रोफेज फर्स्ट में बाईवेलेंट अगर 10 है तो एनाफेज में ईच पोल पे जाने वाले क्रोमोसोम कितने होंगे, एक, एक मतलब 10 10, तो क्योंकि बाईवेलेंट 10 है तो हर पोल पे क्रोमोसोम कितना जाएगा, 10 क्रोमोसोम इधर 10 क्रोमोसोम इधर जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये कितना हो गया, 10 हो गया। अब आपसे ये पूछ रहा है कि ratio of chromosome in anaphase first and anaphase second at each pole, ठीक है, ईच पोल एनाफेज में ईच पोल पे कितने क्रोमोसोम जाएंगे, 10, दस इधर दस इधर, ठीक है। क्रोमेटिड कितने गए? बीस। क्रोमेटिड कितने गए? बीस इधर गया, बीस इधर गया। लेकिन एनाफेज सेकेंड में कितने क्रोमोसोम गए होंगे बताइए। अब चलिए एनाफेज सेकेंड में जब एक सेल से दो सेल बन जाएगी तो एक में ये आ जाएगा और एक में ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये एनाफेज फर्स्ट है और ये एनाफेज, जब एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम जाएंगे, ठीक है, एनाफेज सेकेंड में सिस्टर क्रोमेटिड जाएगा, तो यहाँ पे तो सेंट्रो सेकेंड एनाफेज सेकेंड में सेंट्रोमियर स्प्लिट कर जाएगा, तो उसे भी हम क्रोमोसोम ही कहेंगे। तो एनाफेज फर्स्ट में कितना क्रोमोसोम जाएगा अपोजिट पोल पे? दस। क्रोमेटिड कितने जाएंगे? बीस, क्योंकि दो क्रोमेटिड वाला है। एनाफेज सेकेंड में दस क्रोमोसोम जाएगा और क्रोमेटिड दस ही जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप यहाँ से लगा सकते हैं। सो आप यहाँ पे this question, इस क्वेश्चन को आप जितने मैंने कॉन्सेप्ट बताया था उससे आप समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है रेशियो ऑफ, जो भी मैंने ratio of chromosome, chromosome chromatids, chromosome chromatids, centromere, centromere, kinetochore, kinetochore, ठीक है, and telomere in, in a tetrad, in a tetrad. लग गया होगा आप लोगों को, ठीक है, आप लगा चुके होंगे मुझे पता है। तो एक टेट्राड है, ये बाइवेलेंट है, ये टेट्राड है ना, ये टेट्राड है। तो बताइए क्रोमोसोम कितना हो गया? दो। क्रोमेटिड कितने हो गए? चार। सेंट्रोमियर कितने हो गए? दो। काइनेटोकोर कितने हो गए? चार, ठीक है, और टीलोमियर कितने हो गए? आठ। तो इस तरीके से आप ये रेशियो निकाल सकते हैं, one is to two is to one is to two is to four, one is to two is to one is to two is to four, ठीक है। क्वेश्चन लग गया, होपफुली लग गया होगा। चलिए देखिए question number three, in a diploid cell, अगर डिप्लॉइड मेंशन नहीं है तब भी आप लोगों को एज्यूम करना है सेल डिप्लॉइड है, ठीक है। टू एन फोर दिया है, कितना दिया है? टू एन फोर दिया है। अब आपसे पूछ रहा है कि क्रोमोसोम, नंबर ऑफ क्रोमोसोम, ध्यान से देखना है, number of chromosome and chromatids in G one. चलिए जी वन में क्या होगा, जी टू में क्या होगा, मेटाफेज में क्या होगा, ठीक है, एनाफेज में, एनाफेज में क्या होगा, एनाफेज फर्स्ट में क्या होगा, ठीक है, एनाफेज फर्स्ट में और एनाफेज सेकेंड में क्या होगा। लग गया होगा, I think लग गया होगा। जी वन में बताइए क्या होगा, क्रोमोसोम ऐसे थे, यही है सेल हमारी, देखिए ध्यान से देखना है आपको। जी वन में क्रोमोसोम, हम पहले क्रोमोसोम लिखेंगे फिर क्रोमेटिड लिखेंगे। तो जी वन में क्रोमोसोम चार है, क्रोमेटिड भी चार है।
बताइए जी टू में क्या हुआ होगा? क्रोमोसोम तो चार ही है, क्रोमेटिड आठ हो गया क्योंकि वो डबल हो गया था एस फ़ेज़ में। एस फ़ेज़ में डबल हुआ था ना, याद है ना? ठीक है। मेटाफेज में भी सेम वही है, चार क्रोमोसोम है, आठ क्रोमेटिड है। एनाफेज में सेंट्रोमेयर स्प्लिट कर गया था, क्योंकि हम माइटोसिस के एनाफेज की बात करें, सेंट्रोमेयर स्प्लिट कर गया था तो क्रोमेटिड इधर चले गए थे, चार इधर चार इधर, तो क्रोमोसोम उसे हम कहने लगे थे, तो आठ क्रोमोसोम है और आठ क्रोमेटिड है, क्रोमेटिड भी आठ ही है। अब बताइए मुझे आप एनाफेज फर्स्ट में क्या होगा, जल्दी बताइए, इसको आप कैलकुलेट कर चुके होंगे। अभी हमने बताया था कि एनाफेज फर्स्ट में इक्वेटर, जब ये चार क्रोमोसोम है तो इस तरीके से बन गया होगा मेटाफेज में। जल्दी बताइए कितने बाइवेलेंट बने होंगे, दो बाइवेलेंट है ना। तो एनाफेज फर्स्ट में क्रोमोसोम कितना था, ये अपोजिट पोल पे जाएँगे, क्रोमोसोम चार है, क्रोमेटिड आठ है। क्रोमोसोम कितना है, चार है, क्रोमेटिड आठ है, है कि नहीं भाई, सीधी सी बात है। तो एनाफेज फर्स्ट में क्रोमोसोम चार है, फर्स्ट में क्रोमोसोम चार है और क्रोमेटिड कितना है, आठ है। अब ये जब दो सेल बन जाएगी तो एक सेल में ऐसे आ जाएगा, एक सेल में ऐसे आ जाएगा, मतलब एक सेल में दो क्रोमोसोम आ जाएँगे, चार क्रोमेटिड वाले, ठीक है। जब इससे दो सेल बनेगी तो एक में, तो एनाफेज सेकेंड में क्या होगा, एनाफेज सेकेंड में आप यहाँ देखेंगे, क्योंकि ये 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 मेटाफेज फर्स्ट की हालत है, मेटाफेज सेकेंड की हालत है, ठीक है। एनाफेज सेकेंड में क्या होगा, सिस्टर क्रोमेटिड अपोजिट पोल पे जाएँगे, ये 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 यही है ना। तो अब बताइए क्रोमोसोम कितने हैं, चार हैं और क्रोमेटिड चार हैं। तो हम कह सकते हैं एनाफेज सेकेंड में क्रोमोसोम भी चार हैं और क्रोमेटिड भी कितने हैं, चार हैं। तो इस तरीके से आप इसको लगा रहे होंगे, होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। Next question, wait a minute, हाँ आप क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है, how many mitotic division required to produce thirty two cell, how many mitotic division, how many mitotic division required to produce, required to produce 32 cells from a single cell, from a single cell. अब चलिए आप ध्यान दीजिए, आप इसको कई तरीके से लगा सकते हैं। तरीका क्या होना चाहिए, पहला तो आप ऐसे लिखा है एक सेल, एक माइटोसिस हुआ, माइटोसिस फर्स्ट हुआ तो दो बनी, ठीक है, दूसरा डिवीजन हुआ तो चार बनी, तीसरा डिवीजन हुआ तो आठ बनी, और चौथा डिवीजन हुआ तो सिक्सटीन बनी, ठीक है, क्योंकि एक से दो बनने जा रहा है, और पांचवा डिवीजन हुआ तो कितना बन गई, थर्टी टू। दूसरा है कि आप देखिए ये टू के पावर में आता है कि नहीं, तो ठीक है, 32 दिया हुआ है तो टू टू पावर फाइव हो गया is equal to two to power n, आप ऐसे निकाल सकते हैं। तो n is the number of mitotic division, तो एन कितना हो जाएगा 5। चलिए ये क्वेश्चन तो बड़ा इजी सा है, आप लगा लेते हैं। लेकिन अगर कभी ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया कि how many mitotic division required to produce 120 cells, 120 cell, अब आपको थोड़ी दिक्कत आने जा रही है। अगर ऐसा क्वेश्चन है, अगर ऐसा क्वेश्चन है तो आप लगाएँगे इसको कैसे, जब देखिए ये 2 के पावर में नहीं आएगा, 122 के पावर में नहीं आएगा, तो वहाँ पे फार्मूला आप लगाते हैं number of mitotic division, number of mitotic division is equal to number of cells minus 1, number of cell minus 1, तो कितना हो गया 119, 119। अगर आपसे पूछ दिया कि 110 सेल बनाना है तो 109 डिवीज़न होगा, तो ये सवाल आप ऐसे लगाएँगे, ठीक है। अगर वो 2 के पावर में आता है तो जैसे मैंने पहला मेथड बताया था आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर वो 2 के पावर में नहीं आता है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं। चलिए देखिए अब क्वेश्चन दिया हुआ है, in a human cell, in a human cell C value is 4 picogram. Human cell में सी वैल्यू दिया है 4 पिकोग्राम। कंफ्यूज नहीं होना, सी वैल्यू बताया मैंने, number of amount of DNA in one set of chromosome, और we can say haploid content of DNA, ठीक है, या हम कह सकते हैं amount of DNA in haploid content of chromosome. तो इस तरीके से in human cell C value 4 picogram दिया है, तो what is the C value in sperm और एग, मतलब गैमीट का सी वैल्यू आपसे पूछ रहा है, गैमीट का सी वैल्यू आपसे पूछ रहा है, कैसे निकालोगे, ठीक है। अब आप देखना है, आपको बहुत ध्यान से समझना है आपको। अगर आप ये प्रोसेस, चलिए देखिए ह्यूमन सेल है, टू एन है ना, टू एन है, कितना क्रोमोसोम है 46। अगर वो 46 है तो यहाँ पे सी वैल्यू आप ऐसे निकालोगे, G one phase, G one phase में क्रोमोसोम 46 है, 46 क्रोमोसोम है, और सी वैल्यू कितना है, total, total C, C value का मतलब टू सी, हालाँकि डिप्लॉइड सेल दिया है ना, ह्यूमन सेल डिप्लॉइड है, टू सी कितना है 4 पिकोग्राम। एस में क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, क्रोमोसोम तो 46 रहेगा लेकिन ये 8 पिकोग्राम हो जाएगा, ठीक है, 8 पिकोग्राम। जी टू में, जी टू, जी टू में भी यही रहेगा। मियोसिस, क्योंकि जब स्पर्म और एग बनेगा तो मियोसिस होगी ना, मियोसिस होगी, तो मियोसिस फर्स्ट में क्या होगा बताइए मुझे, क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाएगा, तो जब क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाएगा तो 23 ट्वेंटी थ्री आ गया यहाँ पे। कितना पिकोग्राम? फोर पिकोग्राम और फोर पिकोग्राम। मियोसिस सेकेंड होगा तब जाके गैमीट बनेगा। एक सेल से कितनी सेल बनेगी? चार। तो बताइए यहाँ पे क्या होगा जल्दी से। क्रोमोसोम के नंबर तो सेम ही रहते हैं मियोसिस सेकेंड, लेकिन ये कितना हो जाएगा? टू पिकोग्राम। तो ये कितना हो गया? Twenty three, twenty three, two picogram. तो आपको ये याद रखना है कि सी वैल्यू आप बहुत आराम से ऐसे भी निकाल सकते हैं कि टू सी डिप्लॉयड में अगर फोर पिकोग्राम है तो एन है तो वो कितना हो जाएगा? टू पिकोग्राम। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। बस मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है कि आप ऐसे निकालेंगे तो आपको याद रहेगा कि एक्चुअली में ये हुआ क्या है और कैसे हुआ है। अगला क्वेश्चन ये है, how many my, hmm, question देखेंगे आप, how many spindle fibre, या आप ऐसे लिखेंगे how many spindle apparatus, spindle apparatus formed during, how many spindle apparatus formed during formation of, formation of 100 microspores. Wait a minute, wait a minute. How many spindle, आप लगा रहे होंगे इसको, ठीक है, आप इसको लगा रहे होंगे। हाँ, तो मैंने क्वेश्चन आपसे क्या पूछा कि how many spindle apparatus form during the formation of 100 microspore. तो चलिए देखिए, 100 माइक्रोस्पोर कह दीजिए या 100 स्पर्म्स कह लीजिए। 100 स्पर्म्स बनाने में कितने स्पिंडल एपरेटस की ज़रूरत पड़ेगी? तो बताइए मुझे 100 स्पर्म बनाने में कितने मियोसिस की ज़रूरत पड़ेगी, जल्दी से बताइए। मियोसिस कितना होने जा रहा है? 25। कितना होने जा रहा है? 25, क्योंकि एक मियोसिस, एक मियोसिस से 4 स्पर्म्स बनेंगे ठीक है, तो 100 स्पर्म्स बनाने के लिए 25, एक मियोसिस में कितने स्पिंडल, एक मियोसिस में जब 4 स्पर्म बनाने हैं तो कितने स्पिंडल एपरेटस बनेंगे यहाँ पे, तो देखिए स्पिंडल एपरेटस यहाँ पे बनेगा, ये है आपका एक, एक, एक मियोसिस होगा तो एक से दो सेल बनेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मियोसिस फर्स्ट में एक स्पिंडल एपरेटस, ठीक है, फिर यहाँ पे दूसरी मियोसिस होगी तो एक यहाँ पे बनेगा, एक स्पिंडल एपरेटस यहाँ पे, एक यहाँ पे, मतलब एक मियोसिस कंप्लीट होने में 3 स्पिंडल एपरेटस की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से 25 मियोसिस कंप्लीट होने में 75 स्पिंडल एपरेटस की ज़रूरत पड़ेगी। गॉट दिस? ठीक है, तो होपफुली आप इसे लगा रहे होंगे, आपको समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन है, आप लिखेंगे इसको। क्वेश्चन ये है, to form 100 microspore, to form 100 microspore, 100 microspore, same यही क्वेश्चन है। 100 माइक्रोस्पोर बनाने के लिए या 100 पॉलन ग्रेन बनाने के लिए कितना मियोसिस चाहिए, तो 25, 25, बट एक कंडीशन है, इन साइपरेशी फैमिली, ऐसा क्वेश्चन आता है, इन साइपरेशी फैमिली, ठीक है, 100 माइक्रोस्पोर बनाने के लिए कितने मियोसिस की ज़रूरत होगी? इन साइपरेसी फैमिली 100 माइक्रोस्पोर बनाने के लिए कितने मियोसिस की ज़रूरत होगी? तो आप ये सवाल ऐसे लगे, देखिए साइपरेसी फैमिली में एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से आपको पता है एक microspore mother cell microspore tetrad बनाते हैं, 4 बन जाता है ना, 4 माइक्रोस्पोर बन जाते हैं। लेकिन इन साइपरेसी फैमिली एक माइक्रोस्पोर मदर सेल जब 4 टे-, टेट्राड बनाते हैं तो वहाँ पे 3 डीजनरेट हो जाता है, केवल एक ही सर्वाइव करता है। तो हर बार जब मियोसिस होती है तो केवल एक माइक्रोस्पोर बनता है, तो जितना माइक्रोस्पोर बनाना होगा उतना मियोसिस होगा। तो इन साइपरेसी फैमिली 100 माइक्रोस्पोर बनाने के लिए 100 मियोसिस होगा। साइपरेसी फैमिली के अलावा 100 माइक्रो, 100 माइक्रोस्पोर बनाने के लिए किसी और फैमिली में, किसी और प्लांट में हन-, 25 माइक, अ, मियोसिस करना पड़ेगा। सेम इसी तरीके से 100 स्पर्म्स बनाने के लिए 25 मियोसिस करना पड़ेगा, जबकि 100 एग बनाने के लिए 100 मियोसिस करना पड़ेगा, क्योंकि एक मियोसिस में केवल एक ही एग बनता है, जबकि एक मियोसिस के बाद 4 स्पर्म बनते हैं। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चन हैं। एक लास्ट क्वेश्चन आपसे कैसे पूछा जाता है, 100 सीड्स बनाने के लिए कितने मियोटिक डिवीजन की ज़रूरत है? 100 सीड्स बनाने के लिए कितने मियोटिक डिवीजन की ज़रूरत है? ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग कैसे निकालते हैं, इसको हम लोग निकालते हैं आप ध्यान देना है, जैसे मान लीजिए कि हंड्रेड सीड्स है यहाँ पे, सीड इसको निकालने के लिए हम ऐसे निकालेंगे, नंबर ऑफ पोलन ग्रेन्स, ठीक है, number of pollen grain plus number of egg, ठीक है। तो हंड्रेड सीड बनाने के लिए हंड्रेड पोलन ग्रेन चाहिए और हंड्रेड एग चाहिए। जब हंड्रेड पोलन ग्रेन चाहिए, ठीक है, इसको हम ऐसे कहते हैं, हंड्रेड पोलन ग्रेन्स बनाने के लिए हमें कितनी मियोसिस की जरूरत पड़ेगी, हंड्रेड बाई फोर। और हंड्रेड एग बनाने के लिए कितनी मियोसिस की जरूरत पड़ेगी, हंड्रेड। तो इस फार्मूला को हम ऐसे लिखते हैं, N plus N by four, where N आप समझ सकते हैं नंबर, यहाँ पे आप ऐसे भी लग सकते हैं, N is the number of seed, ठीक है, simple formula N plus N by four, N is the number of seed, hundred plus hundred by four कितना मियोसिस होना चाहिए, वन ट्वेंटी फाइव। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस हंड्रेड कितना हो गया, वन ट्वेंटी फाइव। लेकिन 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 इन साइपरेसी फैमिली अगर हंड्रेड सीड बनाना है तो, तो वहाँ पे फार्मूला एन प्लस एन हो जाएगा, क्योंकि हंड्रेड पॉलन ग्रेन बनाने के लिए पच्चीस मियोसिस नहीं होनी चाहिए, हंड्रेड मियोसिस होगी। तो पॉलन ग्रेन्स बनाने के लिए भी, क्योंकि हंड्रेड माइक्रोस्पोर बनाने के लिए सौ बार मियोसिस करना पड़ेगा, क्योंकि हर बार चार बनेगा, तीन डिजनरेट हो जाएंगे तो एक ही बचेगा, तो वहाँ पे आएगा टू हंड्रेड। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप ऐसे साइपरेसी फैमिली में नंबर ऑफ सीड या नंबर ऑफ जाइगोट निकालने के लिए आप एन प्लस एन का यूज़ करते हैं, जहाँ पे एन नंबर ऑफ सीड या नंबर ऑफ जाइगोट होता है आप पुट कर देते हैं, ठीक है। तो सॉरी, नंबर ऑफ मियोसिस निकालते हैं, जब नंबर ऑफ मियोसिस निकालते हैं आप तो N plus N where N is the number of seed और नंबर ऑफ जाइगोट, ठीक है। इन स-, इन, इन अदर फैमिलीज और इन अदर प्लांट्स आप एन एन बाई फोर निकालते हैं। तो ये सारे सवाल आपको Cell Division और Cell Cycle में बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप इसको बहुत ध्यान से समझ सकते हैं। पिछले लेक्चर में देखिए, ये लेक्चर, अ, पिछले लेक्चर में जो हम लोगों ने पढ़ा था माइटोसिस, माइटोसिस में एक चीज़ आप हमेशा याद रखना कि एनिमल में माइटोसिस केवल डिप्लॉइड सेल्स में होता है, ये ऐसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, जबकि प्लांट्स में माइटोसिस हैप्लॉइड डिप्लॉइड दोनों में होता है। जबकि मैंने एक्सेप्शन बताया था कि एनिमल में ड्रोन में भी, ड्रोन में भी जो स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रोसेस है वो माइटोसिस से होती है, तो वहाँ पे माइटोसिस हुआ, एन में ही हुआ ना, हैप्लॉइड में हुआ, तो वो चीज़ आप याद रखना है। दूसरी चीज़, एक और चीज़ है आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, वो ये है कि, अ, जी, जी not stage, G naught stage, G naught stage होता क्या है? देखिए, जब आप देखते हैं जी वन और एस जी टू, अ, एस छोटा होता है हालांकि, एस जी टू और एम, ओके। कभी-कभी क्या होता है, कोई सेल डिवाइड करना शुरू करी, चलो ठीक है, ये डिवीज़न शुरू करी और डिवीज़न के बाद इसने एक सेल ने दो सेल बना लिया, एक सेल ने दो सेल बना लिया।
लेकिन अब इस सेल को डिवाइड नहीं करनी है, किसी रीज़न से डिवाइड नहीं करने जा रहा है, मेरी बात ध्यान से सुनना है। तो जब ये सेल डिवाइड नहीं करेगी तो ये क्या करेगी, ये अपने नॉर्मल शेप एंड साइज को पहले रिटेन करना चाहेगी। नॉर्मल शेप एंड साइज को रिटेन करने के लिए वापस से आएगी, जीवन में आएगी। जीवन में मतलब Cell Cycle में ये एंटर करेगी। Cell Cycle में एंटर करके अपना जो नॉर्मल शेप एंड साइज है उसको रिटेन करके ये Cell Cycle को छोड़ देगी, Cell Cycle को लीव कर देगी, मतलब फर्दर डिवीजन वहाँ पे नहीं होगा। इसको हम जी नॉट स्टेज कहते हैं। हालाँकि जी नॉट एग्जाम में क्वेश्चन आया भी था, इसे हम क्विसेंट स्टेज भी कहते हैं। ज़रूरत हाल, अब, अब आपको ये समझना है कि ये सेल, ये सेल Cell Cycle को एग्जिट <clears throat> आ, करती हैं या नहीं, अभी हम इस पे बात करेंगे। तो पहले हम ये देखेंगे कि ये जो सेल है क्विसेंट स्टेज इसको हम कहेंगे, और क्विसेंट स्टेज इनएक्टिव स्टेज नहीं होता, ये इनएक्टिव स्टेज नहीं होता है। ये क्या होता है, ये मेटाबॉलिकली एक्टिव होते हैं, ज़रूरत पड़ने पे ये वापस से क्या हो सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। तो इनके पास मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है, बस ये Cell Cycle को सस्पेंड कर देते हैं, कुछ देर के लिए रोक देते हैं, ठीक है। ज़रूरत पड़ने पे ये फिर से क्या हो सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। So this is all about the Cell Cycle and Cell Division. Hope, I hope कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, कन्फ्यूज़न कुछ नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको अच्छे से समझेंगे, जेनेटिक्स में भी यहाँ से चीज़ें रिलेट करती हैं, तो आप वहाँ पे इसको अच्छे से पढ़ पाएँगे। अब आगे जो टॉपिक हम लोग शुरू करेंगे वो प्लांट फिजियोलॉजी होगा। तो प्लांट फिजियोलॉजी में पहला टॉपिक हम लोग ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स को पढ़ेंगे। Thank you.